जय हिंद। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले थोड़ा सा मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है अनवर अंसारी और मैं एमपी के द्वारा यानी कि association of mutual fund in India के द्वारा पूरी तरह से रजिस्टर्ड mutual fund का एडवाइजर डिस्ट्रीब्यूटर हूं और मुझे mutual fund इंडस्ट्री में लगभग 15 साल का अनुभव है और इस दौरान मैंने अनगिनत mutual fund की पोर्टफोलियो रिव्यू की है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि इस दौरान जितने भी पोर्टफोलियो मेरे पास रिव्यू करने के लिए आए हैं उनमें से 95% mutual fund की पोर्टफोलियो को गलत ढंग से डिजाइन किया गया है। अब सवाल आता है कि ऐसा क्यों? तो इसके पीछे मुझे एक ही कारण लगता है कि आपको एक भ्रामक कैलकुलेशन वाली वीडियो दिखाई गई है, जिस वीडियो के अंदर में आपको ये बताया गया है कि अगर आप एडवाइज़र के माध्यम से या फिर रेगुलर mutual fund में invest करते हैं तो आपका सारा पैसा डिस्ट्रीब्यूटर ले जाएगा, आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा। इस चक्कर में ऐसे लोग भी जो mutual fund के बारे में ज़्यादा जानते समझते नहीं हैं, वो भी डायरेक्ट mutual fund में invest करने लगते हैं और होता यह है कि वो एक गलत mutual fund की पोर्टफोलियो डिजाइन करते हैं। और अगर आप एक गलत mutual fund की पोर्टफोलियो डिजाइन करते हैं तो यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती है। एक तो ये कि आपको नुकसान हो सकता है और दूसरा आपको जितना रिटर्न आपके इन्वेस्टमेंट पे मिलना चाहिए था शायद उतना रिटर्न आपको ना मिले। तो ये कौन डिसाइड करेगा कि आपको कैसे और कौन से mutual fund में invest करना चाहिए? अगर आपको mutual fund की अच्छी समझ है, आप अपने इन्वेस्टमेंट को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं तो कॉन्ग्रेचुलेसन, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको mutual fund की समझ नहीं है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको mutual fund इंडस्ट्री की पूरी सर्विस देने की कोशिश करूंगा। तो अब आते हैं आज की हमारी वीडियो के टॉपिक के ऊपर। आज की वीडियो में हम mutual fund investment की एक स्ट्रेटजी देखने वाले हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं कि ये इन्वेस्टमेंट का एक फॉर्मूला है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि ये एक इन्वेस्टमेंट का कैलकुलेशन है। जो भी मर्जी लगे आप इसको नाम दे सकते हैं। और ये फॉर्मूला, ये स्ट्रेटजी, ये कैलकुलेशन ऐसे लोगों पर ज़्यादा फिट बैठता है जो 30, 35, 40 या फिर 45 के आसपास के एज के हैं। खैर, इस फॉर्मूले को या इस स्ट्रेटजी को या फिर इस कैलकुलेशन को कोई भी अपना सकता है और कोई भी अपना करके इस फॉर्मूले के तहत इन्वेस्टमेंट कर सकता है और इस फॉर्मूले के तहत आप कम पैसा भी invest करके बड़ा रकम बना सकते हैं। यानी कि इस फॉर्मूले में ये है कि हम सात हज़ार रुपये की एस I P करेंगे और एक्सपेक्टेड जो रिटर्न हमारा रहेगा वो पंद्रह परसेंट का रहेगा और हम बीस साल तक invest करेंगे। और अगर ऐसा करते हैं तो इस कैलकुलेशन के तहत, इस फॉर्मूले के तहत हम एक करोड़ रुपए का रकम बना सकते हैं। एक और फॉर्मूला है जो काफ़ी फेमस है, आपने सुन रखा होगा, पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह का। उसमें होता यह है कि हम पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ invest करते हैं और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाए और हम पंद्रह साल तक invest करते हैं। तो ऐसे में हमारा जो पैसा जमा होता है वो लगभग सत्ताईस लाख रुपए के आसपास में जमा होता है और जो हमारी वेल्थ गेन होती है, जो रिटर्न मिलता है वो लगभग चौहत्तर लाख रुपए के आसपास होता है। तो ऐसे में एक करोड़ रुपए का कॉर्पस बन जाता है। तो ऐसे में सबके पास पंद्रह हजार रुपये पर मंथ निवेश करने के लिए नहीं होता है।
इसलिए मैं आज की वीडियो में आप सभी को एक फॉर्मूला बताऊंगा जिसमें आप सिर्फ सात हज़ार रुपये पर मंथ निवेश करके 1 करोड़ रुपए का रकम बना सकते हैं। तो जैसा कि मैंने अभी आपको यहाँ पे बता दिया कि ये जो फॉर्मूला है seven plus fifteen plus twenty यानी कि सात प्लस पंद्रह प्लस बीस का, वो ये है कि हमें सात हज़ार रुपये पर मंथ की एस I P करनी होगी और हम यहाँ पे रिटर्न जो एक्सपेक्ट करेंगे वो पंद्रह परसेंट का ही करेंगे और हम इन्वेस्टमेंट बीस साल तक करेंगे। पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस, और इसमें क्या अंतर है, तो इसमें सिर्फ अंतर इस बात का है कि हमने यहाँ पे ड्यूरेशन थोड़ा सा बढ़ा दिया है। पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह में ये होता है कि हम पंद्रह साल ही invest करते हैं और यहाँ पे हम बीस साल invest कर रहे हैं। देखिए, अगर आपके पास समय कम है तो पैसा ज़्यादा invest करना पड़ेगा, तब आप पैसा बना सकते हैं। और अगर आपके पास समय अच्छा खासा है तो थोड़ा सा कम पैसा भी invest करके आप अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। तो वही कैलकुलेशन आज के वीडियो में मैं आप सभी को दिखाने वाला हूं कि थोड़ा कम पैसा भी invest करके कैसे आप बड़ा रकम बना सकते हैं, 1 करोड़ रुपए का रकम बना सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों का एक ड्रीम अमाउंट होता है कि हम invest करके mutual fund के में mutual fund के माध्यम से 1 करोड़ रुपए का रकम बना लें। तो जैसा कि मैंने कहा कि सात हज़ार रुपये पर मंथ की हम एस I P करेंगे, जो कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, और हम एक्सपेक्ट ये करेंगे कि हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा। अब देखिए, क्योंकि हम बीस साल तक invest करने वाले हैं तो अगर आप थोड़ा सा ऐसे फंड में भी invest करेंगे जो स्मॉल कैप, मिड कैप इस तरह के फंड ज़्यादा है, इसमें invest करेंगे तो पंद्रह परसेंट से थोड़ा ज़्यादा भी रिटर्न मिल सकता है। लेकिन मैं यहाँ पे कैलकुलेशन थोड़ा सा फेयर रह सके इसलिए मैं पंद्रह परसेंट का ही रिटर्न लेकर के चल रहा हूँ। तो जब आप सात हज़ार रुपये पर मंथ की एस I P करते हैं तो आप जो पैसा invest करेंगे वो सोलह लाख अस्सी हज़ार रुपये आप invest करेंगे इस बीस साल के दौरान। सात हज़ार रुपये पर मंथ अगर invest किया जाए लगातार बीस साल तक, तो इस दौरान हमारा जो पैसा invest होगा वो सोलह लाख अस्सी हज़ार रुपये होगा। और इस बीस साल के दौरान जब हम invest करेंगे तो हमारा जो रिटर्न जनरेट होगा इस सिर्फ पंद्रह परसेंट के रेट से, वो होगा नवासी लाख इकतीस हज़ार छः सौ पचासी रुपये। और अगर बात करें टोटल वैल्यू की, जो हमें टोटल वैल्यू मिल सकती है बीस साल के बाद, वो एक करोड़ छः लाख ग्यारह हज़ार छः सौ पचासी रुपये की वैल्यू मिल सकती है। यानी कि अगर हम सिर्फ सात हज़ार रुपये पर मंथ कंटिन्यू निवेश करते रहें और इस इन्वेस्टमेंट को कभी बंद नहीं करें और अगर हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाता है तो यकीनन दोस्तों हम एक करोड़ रुपए का रकम बना सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ सात हज़ार रुपये की एस I P से। और अगर हम कभी इसमें बीच बीच में अगर हमारे पास हज़ार दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पैसा आ गया, अगर उसको भी टॉपअप हम करते जा रहे हैं तो ये अमाउंट कहीं बड़ा बन सकता है। तो मेनली आज का जो कैलकुलेशन था वो ऐसे लोगों के लिए था जिनके पास invest करने के लिए अच्छा खासा समय है लेकिन पैसा थोड़ा सा कम है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप सात हज़ार रुपये पर मंथ भी invest कर सकते हैं और सात हज़ार रुपये पर मंथ invest करके भी आप एक बड़ा रकम बना सकते हैं। अब देखिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास सात हज़ार रुपया भी हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास invest करने के लिए या फिर पर मंथ बचा करके यहाँ पे पैसा लगाने के लिए सात हज़ार रुपये हो ही। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास सात हज़ार रुपये से कम भी पैसा होता है।
तो कोई बात नहीं है, आपके पास जितना भी पैसा बनता है, आप चाहे तो पाँच हज़ार, आप चाहे तो चार हज़ार, आप चाहे तो तीन हज़ार, आप चाहे तो दो हज़ार, आप चाहे तो एक हज़ार रुपये पर मंथ भी invest कर सकते हैं। आप बताइएगा कि अगली वीडियो में कितना रुपए की एसआईपी की कैलकुलेशन पे बनाओ। अगर आप कहेंगे कि भाई पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की एसआईपी के कैलकुलेशन पे आप वीडियो बना करके बताइए हमें कि कितना पैसा बन जाएगा, तो वो भी कैलकुलेशन में आप सभी को दिखाऊंगा। तो आज की वीडियो में हमने mutual fund investment की एक स्ट्रेटजी जानी, या फिर आप कह सकते हैं फॉर्मूला जाना, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि सिंपल सा हमने एक कैलकुलेशन जाना जिसमें हम सात हज़ार रुपये पर मंथ अगर निवेश करते हैं, पंद्रह परसेंट का एक्सपेक्टेशन करते हैं और बीस साल तक invest करते हैं तो हमारे पास एक करोड़ रुपए का एक बड़ा रकम हो सकता है। अब देखिए, क्योंकि जब हम बीस साल तक invest करेंगे तो ये जो पंद्रह परसेंट का रिटर्न है, मुझे यकीन है कि इससे ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। लेकिन अगेन जैसा कि मैंने कहा कि ये जो कैलकुलेशन है वो थोड़ा सा फेयर रह सके, इसलिए मैंने पंद्रह परसेंट का ही रिटर्न लिया है। हमारी जो एक्सपेक्टेशन है उसको हमें थोड़ा सा लोएस्ट ही रख करके चलना है, हमें हाई साइड में रख करके नहीं चलना है। अगर हमें हाई रिटर्न मिल जाता है तो ये जो कॉर्पस है वो और बड़ा हो सकता है, लेकिन क्योंकि एक ट्रेंड देखा गया है कि पंद्रह परसेंट के आसपास का हमें रिटर्न मिल ही जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे पंद्रह परसेंट का रिटर्न ही एक्सपेक्ट करके चला है और पंद्रह परसेंट का रिटर्न का कैलकुलेशन मैंने आप सभी को दिखाया है। अब यहाँ पे एक बड़ा सवाल ये आता है कि सर जब हमें 20 साल के बाद एक करोड़ रुपए मिलेगी तो क्या 20 साल के बाद उस एक करोड़ रुपए की हैसियत आज के एक करोड़ रुपए के बराबर होगी? तो यहाँ पे जवाब है दोस्तों कि नहीं, 20 साल के बाद जो एक करोड़ रुपए होगा उसकी हैसियत आज के एक करोड़ रुपए के बराबर नहीं होगी। तो सवाल आता है कि कितना होगा, तो मैंने यहाँ पे लिख भी दिया है कि देखिए आज से 20 साल के बाद जो एक करोड़ रुपए होगा उसमें अगर 6 परसेंट की इन्फ्लेशन काउंट की जाए, यानी कि हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि आगे 20 साल तक 6 परसेंट के रेट से औसत इन्फ्लेशन बढ़ेगा। अब देखिए इन्फ्लेशन कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन देखा गया है कि 6 परसेंट के आसपास ही हमारे देश में इन्फ्लेशन दर रहता है। तो मैंने यहाँ पे जो कैलकुलेशन किया है उसमें 6 परसेंट की इन्फ्लेशन का ही कैलकुलेशन किया है। तो अगर अगले 20 साल तक हमको 6 परसेंट का इन्फ्लेशन देखने को मिलता है तो उस इन्फ्लेशन के वजह से जो हम पैसा invest करेंगे 20 साल तक, तो देखिए 20 साल के बाद तो हमें पैसा मिलेगा एक करोड़ छह लाख ग्यारह हजार छह सौ पचासी रुपया ही, इसमें कोई भी कमी होने वाली नहीं है। ये पैसा इतना ही अमाउंट मिलेगा, लेकिन इन्फ्लेशन की वजह से उसकी जो वैल्यू होगी वो सैंतालीस लाख दस हजार दो सौ बहत्तर रुपये की होगी। एक बार फिर से मैं बता दूं कि 20 साल के बाद अगर इस कैलकुलेशन को आप फॉलो करते हैं और इसी तरह का आपको रिटर्न मिल जाता है तो आपको जो अमाउंट मिलेगा वो एक करोड़ छह लाख रुपए का ही होगा। वो अमाउंट आपको बिल्कुल भी कम नहीं मिलेगा, आपको एक करोड़ छह लाख रुपए का ही अमाउंट मिलेगा। अगर जो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं ये सही सही हो जाता है तो, तो अमाउंट में आपको कमी नहीं होगा, अमाउंट आपको एक करोड़ छह लाख ही मिलेगा, लेकिन इन्फ्लेशन की वजह से उस एक करोड़ छह लाख रुपए की जो बीस साल के बाद आपको मिलेगी उसकी वैल्यू जो है ना वो आज के सैंतालीस लाख दस हजार दो सौ बहत्तर रुपए के आसपास में होगी।
यानी कि आप ये समझ करके चलिए कि आज जो भी चीज़ें आप सैंतालीस लाख, अड़तालीस लाख या फिर पचास लाख रुपए में कर पाएंगे या फिर कर सकते हैं, उसी को 20 साल बाद करने के लिए आपको 1 करोड़ रुपए की जरूरत होगी, यानी कि उतना ही काम 20 साल के बाद 1 करोड़ रुपए से होगा। तो जो भी लोग इसके आसपास में एसआईपी करना चाहते हैं तो इस कैलकुलेशन को फॉलो कर सकते हैं। आप सात हज़ार रुपये पर मंथ की एसआईपी कीजिए, एक्सपेक्टेड जो रिटर्न रहेगी वो 15% की रहेगी और अगर आप 20 साल तक कर देते हैं तो उम्मीद मुझे ये है कि आपको 20 साल के बाद 1 करोड़ रुपए का रकम बन सकता है। अब जो भी लोग ऐसे हैं जो अपने बच्चों के शादी विवाह के लिए सोचते हैं, हायर एजुकेशन के लिए सोचते हैं या फिर अपने रिटायरमेंट के लिए सोचते हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा निवेश करने के लिए होता नहीं है, तो इस कैलकुलेशन को आप फॉलो कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि अगर इस कैलकुलेशन को फॉलो किया जाए तो यहाँ पे सब कुछ फेयर लिखा हुआ है, जो मैंने रिटर्न भी लेकर के चला है वो भी फेयर रिटर्न लेकर चला है, कोई बहुत ज़्यादा रिटर्न लेकर नहीं चला है। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो मुझे उम्मीद है कि 1 करोड़ रुपए का रकम आपको 20 साल के बाद मिल सकता है। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान रखिएगा कि 20 साल के बाद का 1 करोड़ रुपए का वैल्यू आज के 47 लाख रुपए के आसपास में होगी। तो आज की वीडियो में यही वो सिंपल कैलकुलेशन थी जिसको मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताया। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अवेयर हो पाए। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह के किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।